हरियाना एक मात्र ऐसा राज्ज है जिसने तीसरी डोज लगवाने वालों को नेशुल्क हेल्थ सप्लिमेंटरी देने का एलान किया है हरियाना के स्वास्थ मंतरी अनिल विज ने खुद इस बात की पुष्टी की है और इसके लिए हरियाना के स्वास्थ मंतरी अनिल विज ने अधिकारियों को दिशा निर्देश दिये हैं विज ने कहा कि जो भी वेक्सिन की तीसुरी डोज लगवाएगा उसे हल्थ सिप्लिमेнов्टरी निशुल्क दी जाएगी विज ने कहा हर्याना में पहली डोज शत्-परतिशत लोग लगवा चुके हैं और दूसरी डोज 86 परतिशत लोग लगवा चुके हैं लेकिन तीसरी डोस लगवाने में लोगों का कम रुझान है। इसलिए इस स्कीम को लांच किया गया है। तमिल नाडू कॉंग्रेस के जिला पर मुख ने बयान दिया था कि जिस जज ने रहूल कांधी को सजा सुनाई है उस व्यक्ति की जीब काड़ते नी चाहिए। विज ने इस बयान पर अपने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि कॉंग्रेस पार्टी ना तो समिधान को मानती है और ना ही कानून विवस्था को मानती है। और लगातार ये जो आटोनमस बोडी हैं उनका लगातार अपमान करके देश को कमजोर करना चाहते हैं। देश की प्रजातंतर को कमजोर करना चाहते हैं। इसलिए बार बार प्रजातंतरिक संस्ताओं पर परहार करें। AIMIM के प्रमुख असुदीन ओवैसी ने बताया कि देश का पहला आतंकवादी नाथू राम कौड से है जिसने महात्मा गांधी को मारा था। विज ने इस पर भी अपनी तीखी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि जो सारा समय आतंकवादियों में रहता हो उसे हर आदमी आतं देखते रहें Ambala Breaking News आप हमें Facebook पर Like करें YouTube पर भी Subscribe करें और अपने Android के Play Store और Apple Mobile के App Store से हमारी एप Ambala Breaking News डाउनलोड करना ना भूलें